के सामने है। कैसे छह राज्यों की सात सीटों पर हुए चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जो है मात्र तीन सीट ही जीत पाई है, बाकी पर इंडिया अलायंस का परचम लहराता हुआ नजर आ रहा है। और सबसे कमाल धमाल की बात यह है दोस्तों कि जिस उत्तर प्रदेश के घोसी सीट पर योगी आदित्यनाथ विकास विकास करके वोट मांग रहे थे, अमित शाह साहब जाकर वोट मांग रहे थे, तमाम बीजेपी के बड़े-बड़े मंत्री यहां से लोगों को अपील कर रहे थे, घोसी घोसी कर रहे थे, घोसी की जनता को से कह रहे थे कि यहां पर विकास ही विकास होगा, विकास की नैया जो है पूरी तरीके से यहाँ पर तैरती हुई नजर आएगी, आप लोग इसमें डुबकी लगाइएगा। लेकिन अफसोस की बात कि घोसी की जनता ने, यानी कि बात करें तो बीजेपी यहां से तिरसठ हजार वोटों से हार गई है। समाजवादी पार्टी के जो नेता है जिनको कैंडिडेट के तौर पर चुना गया था सुधाकर सिंह, वो यहां पर विजयी हो गए हैं। यानी कि तिरसठ हजार वोटर्स ने मिलकर।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज्जतदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन बलात्कारों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल के बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। लेकिन देश से ही जुड़ी आप लोगों को एक अच्छी खबर सुनाऊंगा जो कि सुनकर आप लोगों का दिल बाग बाग हो जाएगा। मैं ये खबर वो सुना रहा हूँ जो बाई ELECTION में अभी आज रिज़ल्ट आ गया उसका, जिसमें से सात सीटों में से पांच में कामयाबी हासिल करी इंडिया अलायंस ने, यानी जो राहुल गांधी ने जो जो टीम बनाई है छब्बीस पार्टियों को लेकर उसमें, और एक सीट तो मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, एक इतनी ज़बरदस्त सीट है यूपी उत्तर प्रदेश की, जो कि वहाँ पे बौना, सन्यासी, जोकर जितनी चाहे गंदगी फैलाया, इतनी कोशिश करा, इतना विकास हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, हलाना फलाना हमका डे का कोई चीज़ बाकी नहीं रखा उन्हें। और वो तो वो उसके बरअक्स जो है सो ये मोटा भाई यानी शाह भी जो है सो जाके वहाँ पे इतनी गंदगी फैला, इतने बड़े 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 बातें करे और लोगों को यकीन दिलाया कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। उसके बाद जो है सो अपना बैग को भाई, आपको मालूम है, जुमला भाई भी दुनिया की कोशिश करे। यानी ये सीट से तो इनकी इज़्ज़त, इनकी साख जुड़ी हुई थी। अब इनको खुद यकीन अब हो चुका है ये सीट को देखकर, ये सीट की हार को देखकर कि इनका बोरिया बिस्तर गोल यकीनी है। इसमें कोई ना सोचने वाली बात है, क्योंकि विनो हर वो तरीके से नाकाम हो चुके हैं मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों। साथ के साथ राज्यसभा के सीटों का जो इलेक्शंस हुए थे अभी, जो वोटिंग डाली गई थी, उसके रिज़ल्ट आ चुके हैं और रिज़ल्ट में पाँच सीटों पे इंडिया अलायंस यानी राहुल गांधी की पार्टी जो उनके साथ जो मिलकर जो 26 पार्टियों ने उनकी जो सपोर्ट की है, वो लोग जीत हासिल की है। जिसमें से खासकर यूपी की वो बहुत सबसे बड़ी सीट जहाँ से गंद मचा जाता है, गंद बर्पा किया जाता है, जहाँ पे पूरी बीजेपी जो है सो अपनी मरवाए, वहाँ पे तिरसठ हज़ार वोटों से इनको हार मिली है भाई। सिक्सटी थ्री थाउज़ेंड यानी तिरसठ हज़ार कोई मामूली वोट नहीं होते मेरे भाई, जो जीत हासिल हुई है तिरसठ हज़ार दो सौ इक्यासी वोटों से जीतने वाले हैं समाजवादी पार्टी के नेता एमपी ने उन्होंने जीत हासिल करी है। <coughs> उससे पहले बता दिए थे मुलायम सिंह और अखिलेश यादव कि यहाँ पे जो हुई थी धंधली 2019 में, वो चलने वाली नहीं है। ये सीट ही बता दी कि कि ये लोग कितनी नजीज हरकतें करके ए, हरकतें किए थे। वो अब यानी ज़ाहिर भी हो गया, सामने भी आ गए। और रही बात दूसरी, मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, तीन पे कांग्रेस ने कब्जा किया है दूसरे स्टेटों में, जहाँ पे यानी सारे सात राज्यसभा के बाई इलेक्शन सात सीटों पे हुआ है, जो कि अब रिज़ल्ट भी आ चुके हैं, जिसमें तोती राहुल गांधी की बोली है और इनका सफाया हुआ है। एक माने में इनका सफाया, ये छह सीटा इनके पास थे, जो कि चार खींच लिए गए अभी छह में से। छह में से चार खींच लिए गए। इससे बड़ी बेआबरू, इससे बड़ी बेइज्जती और इससे बड़ी हार इनकी क्या हो सकती। अब इन्हों अगर से थोड़ी भी शर्म है इनके पास तो 2024 का ELECTION भी नहीं लड़ेंगे इन्हों, क्योंकि लड़ेंगे तो इससे बदतर हालत होगी, उनको खुद मालूम है अच्छी तरह। जब इतना खर्चा करके इतना उन्होंने मामूली एक सीट को नहीं बचा सके उन्होंने, जो कि उनका गढ़ है। नजीज हरकतें, नाजायज़ हरकतें सारे वहीं पे होते हैं। उसके बावजूद वहाँ पे इनकी टाइम टाइम फिश हुई, इनका पर्दा फाश हुआ, इन्हों बेनकाब हो गए, इन्हों बेइज्जत हो गए, इन्हों बेआबरू हो गए। तो ये बहुत खुशी की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इससे बड़े दुखी होकर मोटा भाई ने एक ही बात की कि ये हमने नहीं सोचा था कि ये ऐसा रिजल्ट आएगा, फिर भी हम ए, इस रिजल्ट से पब्लिक की, आवाम की मर्जी समझकर खामोश बैठेंगे। और क्या उखाड़ते तुम लोग? नहीं खामोश बैठ के क्या कर सकते तुम लोग? अरे बाबा, तुम्हारा वजूद, तुम्हारी पहचान क्या है, तुम्हारी हैसियत क्या, तुम है क्या? तुम खामोश नहीं बैठ के क्या करेंगे? खामोश बैठ के कोई एहसान झाड़ लें तुम, या नहीं एहसान बता रहे हैं तुम? कुछ भी नहीं उखाड़ सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। तुम्हारे नसीब में तुम्हारी हारी तय है तुम्हारे को। यहाँ से सिर्फ हारना है तुम्हारे को, यहाँ से सिर्फ तुम्हारी असलियत, तुम्हारे घिनौनी चेहरे बेनकाब होते रहेंगे, तुम पर्दाफाश होते रहेंगे, तुम हर वो चीज से जलील भी होंगे, रुसवा भी होंगे, बेआबरू भी होंगे, तुम्हारी असलियत भी देश को सामने आ चुकी है और मजीद आएगी और मजीद आते जाएगी। ये आप अच्छी तरह देखेंगे भी, जानेंगे भी इंशाअल्लाह ताला। बहरहाल के बहरहाल मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देखिए इन्हों क्या क्या नहीं कोशिश कर लिए। इन्हों ये ए, ये सीट तो बचाने के लिए, क्योंकि इनका गढ़ है, यहाँ से इनके उम्मीदें बने रहते हैं, जो कि सन्यासी भी चैलेंज करा था, क्या बोला था, हम सत्तर हजार वोट से जीतेंगे। अब वही सत्तर हजार वोट से इनको हार मिली है, जो कि सारी बीजेपी वहां पे एक कर दी भी थी वही धमाल अट्ठारह बीस दिन से। उतना करने के बावजूद भी इनको इतनी भयानक हार मिली है, जो इनको सबक सीखने के लिए काफी है। बहरहाल के बहरहाल मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए और अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।